आप यहाँ पे जो देख रहे हैं ये क्या है, ये एक BMS है जिसको आज बैटरी में लगाना सीखेंगे। ये बैटरी को कंट्रोल करता है, कितना चार्ज हुआ उसको ऑटो कट करता है। तो ये जो BMS है इस बैटरी में कैसे लगता है वो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो हम एक BMS ले लेते हैं और जो इसका माइनस वाला बैटरी का उसको ले जाके BMS के माइनस वाले में कनेक्ट कर देंगे, यानी जोड़ देंगे। और जो बैटरी का फर्स्ट मान लीजिए ले गए उसको ले जाके BMS के बी वन में जोड़ देंगे। और जो सेकंड वाला है उसको ले जाके BMS के बी टू में जोड़ देंगे। और उसके बाद जो एम्पियर के बगल में है प्लस उसको ले जाके बैटरी के प्लस में जोड़ देंगे। और ये हमारा हो जाएगा बी वन और ये हो जाएगा बी टू और बैटरी का प्लस हो जाएगा और ये हो जाएगा हमारा बैटरी का माइनस। ये हमारा सर्किट कंप्लीट हो चुका है। ये हमारा हो जाएगा आउटपुट इनपुट, जिससे मतलब आउटपुट और इनपुट दोनों ले सकते हैं। जैसे चार्जिंग के लिए यूज कर सकते हैं और कोई उपकरण चलाने के लिए ले सकते हैं। तो ये ये दोनों में यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी तरीके से ये कनेक्ट हो चुका है। देखिए मैंने अच्छी तरह कनेक्ट कर लिया है BMS को बैटरी में 12 वोल्ट के। मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। तो मैं मीटर को ऑन करके आपको चेक करके दिखा देता हूँ। तो ये देखिए मैंने बैटरी को इससे कनेक्ट कर दिया। तो वोल्ट बहुत ही अच्छी तरीके से आ रहा है, दस दस वोल्ट आ रहा है, क्योंकि बैटरी मेरा नहीं चार्ज है, मतलब कि ये काम कर रहा है अभी।
ये वीडियो देखने के बाद आपको पता चल गया होगा कि BMS बैटरी में कैसे insert करते हैं, कैसे लगाते हैं। तो आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को कर लें लाइक। अब मिलते हैं मज़ेदार साइंस एक्सपेरिमेंट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।